आज हम बनाएँगे masala chai. सर्दियों का मौसम में अधिकतर हम लोग masala chai पीना पसंद करते हैं। तो masala chai बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन ले लेंगे और इसमें हम दो cup दूध डालेंगे। क्योंकि मैं दो cup चाय बना रही हूँ, इसलिए दो cup दूध डाल रही हूँ। अगर आप चाय चाय चार cup बना रहे हैं तो आप चार cup दूध डालें। तो मैं दो cup ही बना रही हूँ तो दो cup मैं भरकर दूध डाल ली हूँ और दूध को हम एक उबाल आने तक पका लेंगे। इसके बाद ही हम बाकी सारा सामान डालेंगे। तो चलिए दूध को एक उबाल आने तक पकने देते हैं। जैसे ही दूध में एक उबाल आ जाए, तब हम इसमें चाय की पत्ती डालेंगे। तो दो cup चाय हम बना रहे हैं तो एक चम्मच chaipatti डालेंगे और इसे थोड़ी पकने देते हैं। इसके बाद हम इसमें डालेंगे, यानी एक cup चाय में एक चम्मच चीनी। तो मैं दो cup चाय बना रही हूँ तो दो चम्मच मैं चीनी डालूँगी इसमें। तो दो चम्मच चीनी डालने के बाद इसे हम एक उबाल आने तक पकने देते हैं। जैसे ही एक उबाल आ जाएगा तब हम इसमें मसाला डालेंगे, क्योंकि masala chai बना रहे हैं तो मसाला तो हम डालेंगे ही। तो एक उबाल आने का वेट करते हैं। तो चाय में एक उबाल आ गई है। तो अब हम इसमें डालेंगे कुछ मसाला, खड़े मसाला डालेंगे, पिसा हुआ नहीं डालना है, खड़े ही डालना है। तो आधी चम्मच सबसे पहले तो adrak डालेंगे। adrak को मैंने दरदरा सा कूट लिया था और एक tejpat को हम दो टुकड़े कर कर डाल लेंगे। और साथ में डालेंगे दो dalchini का छोटा टुकड़ा, एक badi ilaichi यानी काली इलायची और एक Hari ilaichi. और फिर हम डालेंगे इसमें चार से पाँच loung और चार से पाँच हम इसमें Kali mirch डालेंगे। आप चाहे तो और भी खड़े मसाला डाल सकते हैं, जैसे जायफल हो गया, स्टार वाला जो गरम मसाला होता है वो डाल सकते हैं। और इसे आप एक बार चलाकर ज़रूर अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। और चाय को हम दो मिनट तक अच्छी तरीके से उबाल कर पकाएँगे ताकि चाय भी हमारी थोड़ी थिक हो जाएगी और पीने में काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो क्योंकि चाय जितनी ज़्यादा उबलती है ना, उतनी ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती है। तो आप बाहर देखे होंगे, जब भी चाय बनते हुए देखे होंगे तो चाय को बहुत ज़्यादा उबाला जाता है ताकि चाय पीने में काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगे। तो हम मिनिमम दो मिनट तक इसे ऐसे ही उबाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं चाय में हमारा अच्छा खासा कलर भी आ गया है और चाय हमारा पककर भी तैयार है। तो गैस की फ्लेम को बंद कर लेते हैं और इसे हम गर्मा गर्म छान लेते हैं, क्योंकि चाय गर्म ही अच्छी लगती है, ठंडी होकर बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। तो चलिए फटाफट से हम चाय को छान लेते हैं। तो ये मैं बहुत अच्छी तरीके से नाप तोल कर बनाई हूँ, आप इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी और बिल्कुल भी गड़बड़ नहीं होगी। तो मेरे ट्रिक से ज़रूर बनाइएगा और आप लोग ज़रूर बताइएगा आप लोगों की चाय कैसी बनी। अगर ये मेरी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना और इसी तरह मेरे वीडियो पर बने रहना।
तो ये देखिए मैंने चाय को अच्छी तरीके से छान ली थी। तो मैंने भरकर दो cup दूध डाली थी और आप देख सकते हैं चाय भी हमारा दो cup बनकर तैयार हो गया है। अगर नॉर्मल दूध है तो आप पानी बिल्कुल भी नहीं डालें, अगर फुल क्रीम दूध है तो आप थोड़ा बहुत पानी डाल सकते हैं, नहीं तो क्या होगा कि चाय पतली बनेगी और पीने में अच्छी नहीं लगेगी। तो इस बात का भी आप खास ध्यान रखें। तो ये देखिए चाय हमारा गर्मा गर्म रेडी है। तो आप सर्दियों में masala chai का इंजॉय ले सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।